जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। आज हम हिस्ट्री पेपर फर्स्ट का चैप्टर 11 देखेंगे, जिसमें हमें पढ़ना है कैबिनेट मिशन के बारे में। इसके पहले हमने क्रिप्स मिशन को पढ़ा था, उसमें क्या प्रस्ताव लाए गए थे, किसके द्वारा लाए गए थे और किस प्रकार से किन कारणों की वजह से यहाँ की जनता ने, कांग्रेस ने उसको अस्वीकार किया था, यहाँ के विभिन्न दलों ने उसे किन कारणों से अस्वीकार किया था, इन सभी बातों को हमने पढ़ा था। उसके पश्चात कैबिनेट मिशन आता है, उसके विषय में हमें इस चैप्टर में पढ़ना है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कीजिए, जिससे आपको सभी Classes यहाँ जो कराई जा रही हैं उसके नोट्स वहाँ प्रोवाइड कराए जाते हैं, वहाँ से आप प्राप्त कर सकें। कैबिनेट मिशन एक प्रकार से बहुत ही इम्पॉर्टेंट मिशन था। यह क्यों लाया गया? क्योंकि उस समय जो सरकार थी, जो उस समय सरकार थी चर्चिल की, चर्चिल उस समय हार जाता है चुनाव 1945 में। ब्रिटेन में जब आम चुनाव होता है तो उसमें हार जाता है और लेबर पार्टी जीत जाती है, उसकी सरकार बन जाती है और वहाँ के प्रधानमंत्री प्राइम मिनिस्टर क्लीमेंट एटली बन जाते हैं। एक प्रकार से क्लीमेंट एटली जो हैं उनका भारत के प्रति बहुत ही उदार एक भावना थी। साथ ही साथ उस समय कई घटनाएँ ऐसी घटती हैं जिससे उनके मन में एक प्रकार से और बदलाव आते हैं और भारत के लिए अच्छे कार्य करने, भारत के स्वाधीनता देने, भारत को स्वतंत्रता देने का मन में उनके विचार आता है और विभिन्न प्रस्तावों को वह कैबिनेट मिशन के द्वारा प्रस्तुत करते हैं। तो हम इस चैप्टर में इसको अच्छे से देखेंगे। साथ ही साथ अपने दोस्तों को आप अवश्य शेयर कर दीजिएगा। और हमने आपको बोला है कि जब आपके एग्ज़ाम हो जाएं तो एग्ज़ाम पेपर आप टेलीग्राम ग्रुप में अवश्य भेज दें। जो टेलीग्राम चैनल है वहां पर आप जब जाएंगे उसमें थ्री डॉट के ऑप्शन पर क्लिक करके आप एक डिस्कशन ग्रुप है, डिस्कशन ग्रुप पर आप क्लिक करके डिस्कशन ग्रुप को ज्वाइन कर लें और उसमें आप कुछ भी मैसेज करके पूछ भी सकते हैं, या फिर आपको कुछ पूछना है या एग्ज़ाम पेपर आपको भेजना है तो आप उसमें भेज सकते हैं। तो चलिए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। कैबिनेट मिशन। कैबिनेट मिशन कब आया था भारत में? 24 मार्च 1946 को वह भारत में आया हुआ था। 1946 ईस्वी में महत्वपूर्ण राजनीतिक परिवर्तन हुए जिनका प्रभाव भारत पर पड़ना भी स्वाभाविक था। चर्चिल के स्थान पर मजदूर दल के नेता एटली इंग्लैंड के प्रधानमंत्री बने। भारत के प्रति एटली का दृष्टिकोण जो है वह चर्चिल से भिन्न था। इसके अतिरिक्त भारत मंत्री के पद पर भी मजदूर दल के सदस्य पैथिक लॉरेंस नियुक्त हो गए थे। दोनों जगह बदलाव हो जाता है। चर्चिल का जो स्वभाव था, चर्चिल का जो एक प्रकार से मत था, दृष्टिकोण था भारत को लेके, वह भारत को स्वतंत्र नहीं करना चाहता था, भारत को स्वाधीनता नहीं देना चाहता था, भारत को स्वशासन नहीं देना चाहता था। वह शक्ति के बल पर भारत को अपना एक प्रकार से औपनिवेशिक राज्य बनाए रहना चाहता था। लेकिन एटली जब आते हैं तो उनका दृष्टिकोण थोड़ा बदला हुआ रहता है। साथ ही साथ पैथिक लॉरेंस भी आ जाते हैं। पैथिक लॉरेंस जो हैं वह भी भारत के लिए अच्छे ही विचार रखते हैं। एटली और लॉरेंस के समक्ष भारत के समय दो विकल्प थे। कौन कौन से? प्रथम तो यह था कि जैसा कि चर्चिल का विचार था कि शक्ति का प्रयोग करते हुए भारत में ब्रिटिश शासन कायम रखा जाए, तथा दूसरा यह था कि सरकार को अब भारत की स्वतंत्रता की मांग को स्वीकार कर लेना चाहिए। प्रधानमंत्री एटली दूसरे विकल्प में विश्वास रखते थे। दोनों जो रीजन थे, पहला तो चर्चिल की तरह शक्ति के बल पर एक प्रकार से ब्रिटिश शासन कायम रखना, और दूसरा क्या था, वह अगर चाहें तो सरकार को एक प्रकार से भारत को स्वतंत्रता की जो मांग कर रही है उसे स्वीकार कर ले। जो प्रधानमंत्री एटली बने हुए थे लेबर पार्टी के, मजदूर पार्टी के, उनका यह विचार था कि भारत को स्वतंत्रता दे देनी चाहिए। इटली की इस विचारधारा का कारण एकमात्र उनका एक दृष्टिकोण ही नहीं था, उस समय तत्कालीन भारत की स्थिति भी थी। स्थिति को देखते हुए दूरदर्शी इटली यह समझ चुके थे शक्ति के द्वारा भारत में अंग्रेजी शासन भविष्य में अधिक दिनों तक चलाए रखना संभव नहीं है। उनको पता था कि जिस तरह की स्थिति भारत में चल रही है, जिस तरह के उसमें विद्रोह चल रहे हैं, आंदोलन चल रहे हैं, आज़ाद हिंद फौज, कांग्रेस, विभिन्न दलों के माध्यम से जो भी आंदोलन किए जा रहे हैं, विद्रोह किए जा रहे हैं, उसके चलते हम बहुत दिन तक वहाँ पर शासन नहीं बनाए रह सकते। इससे अच्छा है कि हम भारत की जो मांग है उसको स्वीकार कर लें और उन्हें स्वतंत्रता दे दें। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान आज़ाद हिंद फौज द्वारा अंग्रेज़ों के विरुद्ध लड़ना तथा भारत में नौसेना व वायुसेना के द्वारा विद्रोह किया जाना जैसी घटनाएँ जो इटली को उक्त विचारधारा अपनाने के लिए विवश कर रही थी। उस समय जो घटनाएँ घटी, भारत एक प्रकार से विद्रोह में बहुत वर्चस्व, बहुत ही अच्छे तरीके से लीड कर रहा था। वह द्वितीय विश्व युद्ध जब हो रहा था तो आज़ाद हिंद फौज जो सुभाष चंद्र जी बोस जी ने बनाया था, वह एक प्रकार से साथ देते हैं और अंग्रेज़ों के विरुद्ध लड़ते हैं। तो आज़ाद हिंद फौज और सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में हम अगले चैप्टर में पढ़ेंगे। तो इससे पहले हम इसको कैबिनेट मिशन को पढ़ रहे हैं, जिससे अच्छे से हमको समझ में आ जाए। तो इसके पश्चात क्या हुआ कि उनकी विचारधारा में एक प्रकार से परिवर्तन देखने को मिला और उन्होंने एक, एक तरह से समझ लिया कि हम शासन जो है ज़्यादा दिनों तक शक्ति के माध्यम से भारत में नहीं कर सकते हैं। इन घटनाओं से स्पष्ट हो गया था कि भारतीय सैनिक अपने भारतीय बंधुओं पर गोली चलाने के आदेश का पालन संभवतः अब नहीं करेंगे। मतलब जो भारतीय सैनिक अंग्रेज के सैनिकों में जो भारत के लोग थे, वह अब अंग्रेज़ों के आर्डर पर, अंग्रेज़ों के आदेश पर भारत की जनता के ऊपर गोली नहीं चलाएंगे। अंग्रेजी सरकार भारतीय सैनिकों पर विश्वास कर सकती थी तथा संपूर्ण भारत में अंग्रेज़ों से बनी सेना को स्थापित नहीं किया जा सकता था। इतना आसान नहीं था कि अंग्रेजी सेना पूरी ले जाई जाए भारत में।
और जो भारत की वहाँ सेना थी वह भारत के लोगों पर गोली चलाने के लिए तैयार नहीं होने वाली थी। गांधी जी का विचार था, यदि अत्याचार सहने वाला तैयार नहीं है तो अत्याचार करने वाला अत्याचार नहीं कर सकता। सत्य प्रमाणित हुआ। जब भारतीय सैनिकों ने अत्याचार के विरुद्ध आवाज़ उठाई तो अंग्रेजों को झुकने के लिए विवश होना पड़ा। वायसराय के संवैधानिक परामर्शदाता वीपी मेनन ने लिखा, लॉर्ड वेवल का यह विश्वास था कि कांग्रेस के साथ संघर्ष में वह आमतौर पर सरकारी अधिकारियों, पुलिस व सेना की सहायता पर निर्भर रह सकता है, परंतु भारतीय सेना को अपने देशवासियों को कुचलने में अधिक समय तक नहीं आजमाया जा सकता है। वह जानता था ज्यों-ज्यों समय बीतता जा रहा है, व्यतीत होता जा रहा है, भारतीय अधिकारियों, सैनिकों व पुलिस की वफादारी संदिग्ध होती जाएगी, अर्थात वह भारत देश अपने देश के लिए एक प्रकार से वफादार हो जाएंगे। आज़ाद हिंद फौज के अधिकारियों पर मुकदमों के समय जिस प्रकार से भारतीयों द्वारा उनका समर्थन किया गया था, उससे भी एटली परिचित था। इसके अतिरिक्त भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान लगभग समस्त प्रमुख कांग्रेसी नेताओं ने जेलों में डाल दिए गए थे तथा सरकारी दमन के पश्चात भी ब्रिटिश शासन के प्रति उनका जन आक्रोश स्पष्ट हो गया था। किसानों और मजदूर वर्ग में भी सरकार के विरुद्ध आंदोलनों में बढ़ चढ़कर भाग लिया गया। तेलंगाना, तेभाग, प्रनपा, बालायार के किसानों के संघर्ष ऐतिहासिक थे। इसके अतिरिक्त पंजाब, संयुक्त प्रांत, बिहार और महाराष्ट्र में भी किसान आंदोलन जोरों से चल गया। यह सभी कारण थे जिसकी वजह से एक प्रकार से कैबिनेट मिशन आया। अब कैबिनेट मिशन में क्या बातें थी उन सभी चीज़ों को जानेंगे। कैबिनेट मिशन कब आया था अब इसको हम देखेंगे। मजदूर आंदोलनों का रूप भी दिन प्रतिदिन तीव्र होता जा रहा था। उन्नीस सौ सैंतालीस उन्नीस सौ सैंतालीस से छियालीस ईस्वी में संपूर्ण भारत में जगह जगह पर हड़तालें हुई, प्रदर्शन किए गए। 1946 ईस्वी में रेलवे हड़ताल ने भी उग्र रूप ले लिया। बस आप ध्यान से सुनते जाइए क्या क्या हड़तालें की गई, क्या क्या जनता के द्वारा कार्रवाई की गई, विद्रोह किस प्रकार से किया गया। बस आप एक बार सुन लेंगे, आपके दिमाग में एक प्रकार से बैठ जाएगा। आप अच्छे से जब पूछा जाएगा लिखते टाइम हर एक बात आपको याद आ जाएगी, क्योंकि कहा भी गया है सुनने से आपको ज़्यादा याद होता है। एक बार यहाँ पर सुन लीजिए, मान लीजिए, साथ ही साथ अगर आप रिवीजन PDF जो दिया जा रहा है उससे कर लेते हैं तो एक भी प्रश्न आपका छूटने वाला नहीं है, क्योंकि सिलेबस का हर एक चैप्टर, हर एक टॉपिक आपको अच्छे से कराया जा रहा है। इसलिए वीडियो को अवश्य शेयर कर दिया करिए अपने दोस्तों के पास, उनका भी लाभ हो और व्यूज़ बढ़ता है तो हमारा भी मनोबल बढ़ता है, जल्दी जल्दी वीडियोज़ हमको बनाने का मन भी करता है। वीडियोज़ को लाइक अवश्य कर दिया करिए। तो चलिए आगे देखते हैं। जब यह सभी हड़ताल हुए, इस प्रकार द्वितीय महायुद्ध की समाप्ति के समय भारत में जनता के विभिन्न वर्ग स्वतंत्रता संग्राम में कूद पड़े थे। इनमें मजदूर, किसान, छात्र, कारीगर, दस्तकार, लघुस्तरीय व्यापारी आदि अपने अपने तरीकों से साम्राज्यवाद व साम्राज्यवादियों का विरोध कर रहे थे। 1946 ईस्वी में हुए चुनावों में कांग्रेस की भारी जीत ने भी भारतीयों की अपेक्षाओं को व्यक्त कर दिया। इसके अतिरिक्त द्वितीय विश्व युद्ध में यद्यपि इंग्लैंड विजयी हुआ, किंतु इस युद्ध के इंग्लैंड पर एक प्रकार से गंभीर आर्थिक व राजनीतिक प्रभाव हुए थे। इंग्लैंड की अर्थव्यवस्था लड़खड़ा रही थी तथा राजनीतिक रूप से भी उसका स्थान विश्व में सर्वोच्च नहीं रहा था। कुल मिलाकर इंग्लैंड की स्थिति अच्छी नहीं थी। अतः एटली ने समस्त बातों को ध्यान में रखते हुए 15 मार्च 1946 को एक महत्वपूर्ण घोषणा की, जिसमें उसने भारतीयों के आत्मनिर्णय के व संविधान निर्माण के सिद्धांत को स्वीकार कर लिया। भारतीयों को ब्रिटिश राष्ट्रमंडल में रहने अथवा न रहने की छूट दी गई। इस घोषणा में एटली ने यह भी कहा, हम अल्पसंख्यकों के अधिकारों के बारे में सजग रहेंगे, परंतु हम उन्हें बहुसंख्यकों की प्रगति रोकने के लिए वीटो नहीं दे सकते। कांग्रेस द्वारा इस घोषणा का स्वागत किया गया। जिन्ना को इससे घनघोर निराशा हुई। पहली बार जिन्ना को यह अनुभव हुआ कि इंग्लैंड की सरकार उसकी सहमति के बिना सत्ता के हस्तांतरण के लिए तैयार है। 15 मार्च 1946 ईस्वी को प्रधानमंत्री एटली ने यह भी घोषणा की कि ब्रिटिश सरकार भारत के सांप्रदायिक एवं राजनीतिक गतिरोध को दूर करने के लिए कैबिनेट मिशन भारत भेजेगी, जिसके सदस्य भारत मंत्री Pethick Lawrence, sir Stafford Cripps और एवी अलेक्जेंडर होंगे। ये तीनों सदस्य 24 मार्च 1946 को भारत पहुँचे तथा भारत के विभिन्न दलों व नेताओं से विचार विमर्श किया। अभी तक हमने क्या पढ़ा कि यह कैबिनेट मिशन आने की एक प्रकार से आवश्यकता क्यों पड़ी, क्यों वहाँ के प्रधानमंत्री जो क्लीमेंट एटली हैं उन्होंने कैबिनेट मिशन भेजा, क्या कारण रहे, एक प्रकार से हमने सभी चीज़ें देख ली। अब जो है कैबिनेट मिशन के जो तीन सदस्य हैं, Pethick Lawrence, sir Stafford Cripps और एवी जो एवी मेलन हैं, ये तीनों कब आए भारत? 24 मार्च 1946 को वह भारत आ गए कैबिनेट मिशन को लेकर, अपना प्रस्ताव लेकर। सांप्रदायिकता के मामले पर कांग्रेस व मुस्लिम लीग में समझौता न होने के कारण कैबिनेट मिशन ने स्वयं ही एक योजना प्रस्तुत करते हुए कहा, हमने मुस्लिम लीग की पाकिस्तान की मांग पर विचार किया है। हमारा विचार है इससे सांप्रदायिक समस्या हल नहीं होगी। न्यायोचित दृष्टि से हम पंजाब, बंगाल, असम के उन जिलों को जिनमें हिंदुओं का बहुमत है पाकिस्तान में शामिल करना उचित नहीं समझते। भारत भौगोलिक दृष्टि से अखंड है, अतः हम पाकिस्तान की मांग को अस्वीकार करते हैं। जो मांग की हुई थी मोहम्मद अली जिन्ना ने, उसकी मांग को अस्वीकार कैबिनेट मिशन द्वारा कर दिया जाता है। कैबिनेट मिशन के सदस्यों का मानना था कि पाकिस्तान की मांग को स्वीकार करने का अर्थ जनता की इच्छा के विरुद्ध पंजाब व बंगाल का विभाजन करना, पंजाब के सिखों में दो भागों में बट जाएगा। इसके अतिरिक्त पश्चिमी व पूर्वी पाकिस्तान में बहुत दूरी होगी, जो प्रशासकीय असुविधा का एक प्रकार से कारण बन जाएगी।
अब जो कैबिनेट मिशन में उन्होंने प्रस्ताव लाया था, उनमें क्या-क्या बातें उन्होंने कही थी। संयुक्त भारत के जो कैबिनेट मिशन द्वारा निम्नलिखित योजना प्रस्तुत की गई थी, कौन-कौन सी थी, उसमें पहली योजना थी भारतीय संघ की स्थापना की जाएगी। अब संघ क्या होता है, एक प्रकार से जो आपकी केंद्र शक्ति है वह उसकी स्थापना की जाएगी। भारतीय राज्य एवं प्रांत उसमें सम्मिलित होंगे। इस संघ पर प्रतिरक्षा, वैदेशिक संबंधी तथा संचार व्यवस्था का उत्तरदायित्व होगा। अर्थात जो जैसे संघ है उसमें एक तो केंद्र सरकार होगी और एक राज्य सरकार, जो अलग-अलग राज्य हैं उनकी अलग सरकार और जो केंद्र है उनकी अलग सरकार। और जो केंद्र हैं उन्हें प्रतिरक्षा का एक शक्ति दी जा रही है, वैदेशिक संबंधों की शक्ति दी रही है और संचार व्यवस्था की शक्ति दी जा रही है। ये तीनों शक्तियाँ किसे दी गई, किसे दी गई, ये दी गई केंद्र को। और जो राज्य है उसे इन तीनों के अलावा जितनी भी शक्तियां हैं उसे दे दिया गया। शेष विषयों पर प्रांतों व राज्यों का अधिकार होगा। उन्होंने पहली अपनी बात यह कही थी। दूसरी क्या थी, संविधान निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन किया जाएगा। जो एक प्रकार से संविधान हमारा बना उसकी गठन करने के लिए एक संविधान सभा का गठन करने की बात किसने कही थी, कैबिनेट मिशन में ही यह बात कही गई थी। उसने उन्होंने कहा था कि संविधान निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन किया जाएगा, जिसमें जनसंख्या के आधार पर प्रत्येक प्रांत को स्थान दिए जाएंगे। मतदाताओं को तीन गुट में बांटा जाएगा, आम, मुसलमान व सिख सिर्फ पंजाब में होंगे जो उन्हें। तो एक प्रकार से जो यह जनता थी, जो यह सरकार थी, एक प्रकार से सभा बनाई गई उसमें और संविधान सभा के द्वारा ही संविधान का निर्माण करने को कहा गया। उन्होंने कहा कि 10 लाख की आबादी पर एक सीट मिलेगी और ऐसे ही हर एक 10 लाख पर सीट हो जाएगी, जिससे तीन सौ नवासी सीट कुल मिलाकर होंगे। तीन सौ नवासी में उन्होंने तिरानवे सदस्य देसी रियासत से बताए, चार लोग कमिश्नरी क्षेत्र से बताए और दो सौ बानवे प्रांतों से बताए, जिसमें से ग्यारह प्रांत जो हैं वह किसके थे, ग्यारह प्रांत थे ब्रिटिश सरकार के। तो इस प्रकार से उन्होंने सीटों का बंटवारा भी कर दिया और कहा कि 10 लाख आबादी पर एक सीट होगी। उन्होंने यह भी कहा कि वयस्क मतदान होगा, एक प्रकार से नहीं होगा। उसके बाद तीसरी बात उन्होंने कही, प्रांतों को तीन समूहों में रखा जाएगा। वर्ग ए में मद्रास, बम्बई, संयुक्त प्रांत बिहार, मध्य प्रांत और उड़ीसा। वर्ग बी में पंजाब, उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत, सिंध तथा वर्ग सी में बंगाल और असम। तीनों वर्गों के प्रांतों के प्रतिनिधि अपने अपने वर्ग तथा प्रांत के लिए संविधान का निर्माण करेंगे। एक प्रकार से ऐसे याद करेंगे तो आपको नहीं याद होगा। ये देखिए, ये आपका मान लीजिए हमने एक डेमो जैसा ये आपकी वो बना दे रहे हैं, मैप बना दे रहे हैं। ये हो गया आपका मैप समझ लीजिए। तो ये जो भाग है इसे उन्होंने क्या कहा, वर्ग ए। और ये जो भाग है यहाँ पाकिस्तान अभी था, ये जो यहाँ का भाग निकाल के बांग्लादेश बना दिया गया था, पहले एक में ही था, तो ये वर्ग बी हो गया और ये वर्ग सी हो गया। वर्ग बी में आपको पंजाब, उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत और सिंध देखने को मिलेगा। वर्ग ए में ये देखिए आपका जो भाग है, वर्ग ए आपको दिखाते हैं, फिर से एक बार बना देते हैं। ये देखिए ये पाकिस्तान हो गया, ये बांग्लादेश लेके ये हो गया आपका इंडिया का पूरा नक्शा। तो इसमें वर्ग ए ये हो गया। वर्ग ए में आपको क्या देखने को मिलेगा, मद्रास, बम्बई, संयुक्त प्रांत, बिहार, मध्य प्रांत, उड़ीसा, ये, ये सभी चीज़ें। फिर वर्ग बी जो है उसमें पंजाब, उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत और सिंध आपको देखने को मिलेगा। वर्ग सी में आपको बंगाल और असम देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। तो इस प्रकार से उन्हें बांट दिया गया और कहा गया कि सभी लोग अपनी अपनी अलग-अलग एक प्रकार से संविधान का बातें आकर रखेंगे सभा में। इस प्रकार तैयार किए गए संविधान को ब्रिटिश सरकार लागू करेगी। अगली बात उन्होंने कही, सत्ता हस्तांतरण के पश्चात भारतीय राज्यों रियासतों से संबंधित सर्वोच्च शक्ति न कि ब्रिटेन के पास रहेगी और न भारत के पास। यह एक प्रकार से विवादित उन्होंने बात कह दी थी। अगली बात कही, सभी दलों की सहायता से एक अंतरिम सरकार बनाई जाएगी जिसमें सभी विभाग भारतीय नेताओं के अधीन होंगे। यह बातें कैबिनेट मिशन में कही और इसे स्वीकार कर लिया गया कांग्रेस द्वारा। महत्व इस कैबिनेट मिशन का हम महत्व अगर बात करें तो कैबिनेट मिशन की इस योजना में कुछ महत्वपूर्ण गुण थे। सबसे अच्छी बात क्या थी, जैसा कि कांग्रेस भी चाहती थी कि इसके द्वारा पाकिस्तान की मांग को स्वीकार नहीं किया गया था। आपको हम गुण और दोष बता देते हैं, उसके पश्चात महत्व आपको बताते हैं। गुण में आपको देखने को मिलेगा, देखिए आपको इधर गुण बता देंगे और इधर आपके दोष। कैबिनेट मिशन के गुण में था पहली बात तो इन्होंने अंतरिम सरकार बनाई, यह अच्छा बात थी। संविधान सभा का निर्माण कराया, अच्छी बात थी। और संविधान सभा में सभी भारतीय होंगे, यह भी बहुत अच्छी बात इन्होंने कही। पाकिस्तान की मांग को अस्वीकृत कर दिया, यह भी गुण था। सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व पर नियंत्रण किया जाएगा, ये सभी गुण थे। दोष की बात करें तो पहली दोष यह थी कि देसी रियासतों का मामला जो है स्पष्ट नहीं था। देसी रियासतों को कहा गया था कि आपकी जो शक्तियां हैं आप उसमें से कुछ शक्तियां चाहे भारत सरकार को दे सकते हैं या फिर आपका मन नहीं है तो अपनी शक्तियों को अपने पास रख सकते हैं, जो कि एक दोष था। क्योंकि कोई भी राजा होगा वह अपने दो जो पावर हैं वह कभी भी सरकार को नहीं देना चाहेगा। अगला उसका दोष था प्रांतों के समूह को अलग संविधान बनाने की छूट दी दी थी इन्होंने। एक प्रकार से पाकिस्तान की मांग को अस्वीकृत कर दिया था, लेकिन इनडायरेक्टली प्रांतों के समूह को अलग संविधान बनाने की जो छूट दे दी थी, उससे वह कहीं भी पाकिस्तान बना सकते थे। अगला, संघ अत्यधिक कमज़ोर हो गया था। जब देसी रियासतों को अपनी शक्ति रखने की छूट मिल जाएगी तो संघ कमज़ोर हो ही जाएगा। प्रांत अपेक्षाकृत अधिक शक्तिशाली हो गए थे संघ से। और लास्ट उसकी एक दोष थे, क्रिप्स मिशन की तरह यह योजना या तो पूर्णतः स्वीकार करो या पूर्णतः अस्वीकार करो, ये बात जो उन्होंने कह दी थी यह एक प्रकार से दोष थे। तो ये इस प्रकार आपको ये समझ में आ गया होगा कि इसके गुण और दोष क्या थे। आगे देखेंगे हम, पाकिस्तान को मांग को स्वीकार जब नहीं किया तो इस प्रकार भारत की राजनीतिक एकता को सुरक्षित रखा गया। इसी कारण गांधी जी जो पाकिस्तान बनाने के घोर विरोधी थे, इनकी प्रशंसा तथा हरिजन में लिखा करते हुए, उन्होंने प्रशंसा करते हुए अपने हरिजन जो उन्होंने लेख लिखा उसमें लिखा था कि कैबिनेट मिशन के प्रस्तावों में वे बीज मौजूद हैं जो इस देश को ऐसा महान बना देंगे जिसमें कष्ट और दुख का नाम न होगा। दूसरी ओर प्रांतों को सांप्रदायिक आधार पर वर्गों में विभाजित करके मुस्लिम लीग को भी प्रसन्न करने का प्रयत्न किया था कैबिनेट मिशन ने। इस योजना के द्वारा संविधान सभा को लोकतंत्रीय आधार प्रदान करते हुए उसमें भारतीय सदस्यों का प्रवेश निर्धारित किया गया था और इस योजना के सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व को कम करने, रियासतों की जनता के अधिकारों को मान्यता प्रदान करने की पहली बार भारतीयों को अपने भविष्य के निर्माण का अवसर प्रदान किया गया था। सांप्रदायिकता की प्रतिनिधित्व जो थी उसे नियंत्रण में रखने का इसमें बात किया गया था। इस प्रकार इस योजना के द्वारा कांग्रेस व मुस्लिम लीग की नीतियों के मध्य का मार्ग निकालकर दोनों को ही प्रसन्न करने का प्रयत्न किया था कैबिनेट मिशन बनाने वालों ने। इस योजना की वामपंथी नेताओं ने कटु आलोचना की। कम्युनिस्ट दल के नेता पीसी जोशी ने इसकी आलोचना करते हुए कहा कि भारत को अपने सबसे बड़े औपनिवेशिक आधार के रूप में बनाए रखने की ब्रिटेन की शाही योजना एक प्रकार से यह जो कैबिनेट मिशन है। कैबिनेट मिशन योजना का सबसे प्रमुख दोष क्या था? इसमें प्रांतों के खंड बनाए जाने के लिए कहा गया था, जो कि हमने आपको पहले ही बता दिया। इस विषय में कांग्रेस व मुस्लिम लीग एकमत न थे। इसके अतिरिक्त यद्यप पाकिस्तान की मांग पूर्णतः स्वीकार नहीं की गई थी, किंतु अप्रत्यक्ष रूप से इसे स्वीकार कर पंजाब सिखों को इस योजना में चिंता में डाल दिया था। उन्होंने भी यह मांग रखी कि यदि पाकिस्तान बनाया जाएगा तो वे स्वतंत्र सिख राज्य की स्थापना करेंगे। बाद में कांग्रेस द्वारा आश्वासन दिए जाने पर सिख शांत हो गए। इसके अतिरिक्त इस योजना से केंद्र सदैव निर्बल रहता, वह भारत कभी शक्तिशाली राज्य के रूप में उभर न पाता। प्रांतों को स्वतंत्र रूप से संविधान बनाने की छूट मिलने से भारत ही अलग-अलग प्रांतों में अलग-अलग शासन व्यवस्था स्थापित होनी, जिससे असुविधा एक प्रकार से होती।
25 जून 1946 ईस्वी को कांग्रेस कार्य समिति ने जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में कैबिनेट मिशन योजना को स्वीकार किया। कब स्वीकार किया? 25 जून 1946 को। मुस्लिम लीग ने भी पाकिस्तान न बनाए जाने के कारण क्षोभ प्रकट करते हुए इसे स्वीकार कर लिया। अतः जुलाई 1946 ईस्वी में कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार चुनाव कराए गए। संविधान सभा के लिए हुए चुनाव में कांग्रेस में 210 में से 199 स्थान प्राप्त किए और ब्रिटिश प्रांतों ने दो सौ छियानवे स्थानों में कांग्रेस ने 211, लीग ने तिहत्तर स्थान प्राप्त किए। चुनाव में कांग्रेस की अपार सफलता से जिन्ना की घोर निराशा हुई तथा उसने कैबिनेट मिशन योजना को 29 जुलाई 1946 ईस्वी को अस्वीकार करते हुए सीधी कार्रवाई की धमकी दी, जो हिंदुओं व सिखों के विरुद्ध होनी थी। कांग्रेस के चुनाव में विजयी होने के कारण वायसराय वेवल ने कांग्रेस के अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू को अंतरिम सरकार बनाने की 12 अगस्त 1946 ईस्वी को आमंत्रित किया। वेवल व पंडित नेहरू ने मुस्लिम लीग के सदस्यों को भी सरकार में सम्मिलित करने का प्रयास किया, किंतु जिन्ना इस बात के लिए तैयार न थे। पंडित नेहरू ने 16 अगस्त को सरकार बनाने का फैसला किया। अतः जिन्ना ने उसी दिन अर्थात 16 अगस्त 1946 को सीधी कार्रवाई करने की घोषणा कर दी। परिणाम स्वरूप पंजाब और बंगाल में अपार जन जन धन की हानि हुई। 16 अगस्त की स्थिति वर्णन करते हुए मौलाना आज़ाद इंडिया विंस फ्रीडम में उन्होंने लिखा है, 16 अगस्त भारत के इतिहास का एक काला दिन है। आकस्मिक रूप से उत्पन्न आतंक, हत्या, खून खराबों में पूरा शहर डूब गया। सैकड़ों लोगों की जानें गई, हजारों व्यक्ति घायल हुए तथा करोड़ों की संपत्ति नष्ट हो गई। अगर मैं गुंडों का राज्य था, नगर जो है उसमें गुंडों का एक प्रकार से राज्य हो गया था। इस हत्याकांड में हिंदुओं की अपार क्षति हुई, किंतु फिर भी 24 अगस्त 1946 को अंतरिम सरकार की स्थापना की घोषणा की गई, जिसमें निम्नलिखित सदस्य शामिल किए गए: Pandit Nehru, doctor Rajendra Prasad, Patel M M Asaf Ali, C Rajagopalachari, Sardar Chandra Bose, doctor Mathai, Sardar Baldev Singh, Shafaat Ahmad Khan, Jagjivan Ram, K H Bhabha व सैयद अली जौहर। ये सभी बातें बस आपको सुन ले ली हैं। ऐसा निश्चित नहीं है कि आप इन सभी नामों को याद रखें, परंतु आप जानते हैं कि कब संगठन बनाया गया, कब एक प्रकार से कितने लोगों को शामिल किया गया, अंतरिम सरकार कब बनाई गई, ये सभी बातें आपको अवश्य जाननी है। आगे देखेंगे हम वायसराय के प्रयत्नों में से मुस्लिम लीग भी 15 अक्टूबर 1946 ईस्वी को अंतरिम सरकार में अपने प्रतिनिधि भेजने को राजी हो गई।
बीपी मेनन ने लिखा है कि मुस्लिम लीग सरकार में इसलिए शामिल हुई थी क्योंकि उसकी दृष्टि में मुसलमानों व अन्य संप्रदायों का हित कांग्रेस के हाथों में छोड़ना ठीक नहीं है। संभवतः जिन्ना को यह विश्वास न था कि वायसराय उसकी सहमति के बिना कांग्रेस को सरकार बनाने की अनुमति दे सकते हैं, वह कांग्रेस बना सकती है। किंतु जब ऐसा तो हो गया तो विवश होकर सरकार में मुस्लिम लीग को शामिल करने में ही जिन्ना ने अपनी व अपने दल की भलाई समझी। यद्यपि मुस्लिम लीग के द्वारा सरकार में सम्मिलित हो गए, किंतु कांग्रेस ने उनकी कभी न पटी। वीपी मेनन ने लिखा है कि मुस्लिम लीग अंतरिम सरकार में इसलिए सम्मिलित हुई थी ताकि कांग्रेस की स्थिति मजबूत न हो सके, अतः दोनों में कोई सहयोग उत्पन्न नहीं हो सकता था। वित्त विभाग मुस्लिम लीग के लियाकत अली के पास होने के दूरी बढ़ती चली गई। भारत में जगह जगह सांप्रदायिक उपद्रव भी हो रहे थे। कलकत्ता के पश्चात नोआखाली में भी हिंदुओं को अपार हानि का सामना करना पड़ा। प्रतिक्रिया स्वरूप हिंदुओं ने अहमदाबाद, बिहार व गढ़मुक्तेश्वर में मुसलमानों पर अत्याचार किए। शीघ्र ही दंगे भारत में अन्य भागों में भी फैल गए। ब्रिटिश सरकार ने यद्यपि इससे पूर्व अनेक दंगों को दबाया था, किंतु इस समय अंतरिम सरकार के कार्यकाल में ब्रिटिश नौकरशाही ने इस दिशा में कोई प्रयत्न नहीं किया। वायसराय ने 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा बुलाने का निर्णय लिया, किंतु जिन्ना ने इसमें शामिल होने से इनकार कर दिया। कांग्रेस में मुस्लिम लीग ने अनुरोध किया कि वह संविधान सभा में भाग ले अथवा सरकार से अपने सदस्यों को वापस ले। दोनों दलों में समझौता कराने के लिए भारत सचिव ने एक सम्मेलन लंदन में बुलाया, जो 3 से 6 दिसंबर तक चला। इसमें प्रधानमंत्री एटली, वेवल, जवाहरलाल नेहरू व जिन्ना ने भाग लिया, परंतु यह सम्मेलन असफल ही समाप्त हो गया। संविधान सभा का अधिवेशन 9 दिसंबर को प्रारंभ हुआ, किंतु इसमें मुस्लिम लीग के तिहत्तर सदस्यों ने भाग लिया। अतः पंडित नेहरू ने मुस्लिम लीग के सरकार में कार्यरत सदस्यों से त्यागपत्र देने को कहा। इससे सांप्रदायिक दंगे बढ़े और भड़क उठे और इस प्रकार आपका यह जो चैप्टर है वह कैबिनेट मिशन होता है समाप्त। कैबिनेट मिशन में आपने जाना इसे क्यों लाया गया, इसके में क्या-क्या बातें, क्या-क्या प्रस्ताव रखे गए थे और कांग्रेस ने किस प्रकार स्वीकार किया, उसके पश्चात कैसे संगठन बना और चुनाव हुए, कांग्रेस जीती और फिर उसके बाद उन्होंने फैसला लेना स्टार्ट किया। मोहम्मद अली जिन्ना मुस्लिम लीग ने बहुत विरोध किया, परंतु अंतरिम सरकार बनाने से वह न रोक पाया। आगे हम पढ़ेंगे भारत की स्वतंत्रता के विषय में, भारत के विभाजन के विषय में। ये दो चैप्टर बचे हैं और एक चैप्टर सुभाष चंद्र बोस और आज़ाद हिंद फौज बचा है। ये तीन चैप्टर आपके जल्द ही कराए जाएंगे, इसलिए चैनल पर बने रहिए, अपने दोस्तों के पास भी शेयर कीजिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।